नमस्कार दोस्तों मैं विशीक आपका विशेक ट्यूटरियल पर स्वागत करता हूँ तो जैसा कि अभी सुबा का 7 बजा है तो सभी को गुद मॉर्निंग और आपको बता दूँ कि अपसे डेली सुबा 7 बजे मैथ की क्लासेज होगी ठीक है? सुबा 7 बजे तो आज आपका फर्स्ट ट्रायल है तो आप लोग का रिस्पॉंस अच्छा रहा तो कल से सुबा 7 बजे से एक घंटी की कंटिन्यू क्लासेज रहेगी ठीक है? तो यह आज की क्लास शुरू करते हैं तो हम लोग एक्सरसाइज 3.2 का सॉलूशन देखेंगे तो देखें फर्स्ट क्रेशन है कि आपका मैट्रिक्स A का वैलू दिया हुआ है B दिया हुआ है और C दिया हुआ है ठीक है? तो फाइनट करना है A प्लस B तो जैसे A मैट्रिक्स था वहाँ पर हम A की जगर A लिख दिये और B की जगर B का मान दे दिये अब क्या करेंगे? इसके जो संगत अब्यब है उसको जोरेंगे 2 को 1 से जोरेंगे 4 को 3 से जोरेंगे तो यहाँ पर देखें 2 प्लस 1 4 प्लस 3 फिर 3 प्लस माइनस 2 तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा? माइनस इसलिए 3 माइनस 2 फिर 3 प्लस 5 सॉरी 2 प्लस 5 तो 2 प्लस 5 यहां हो गया अब इसको solve करें कितना हो गया 2 प्लस 1 3 4 प्लस 3 7 3 माइनस 2 1 और 2 प्लस 5 7 तो इस तरह के से हम कोई भी matrix दिया हो रहेगा उसका sum इस तरह के से हम लोग ग्याद करेंगे ठीक है उस तरह से अगर घटाने की बाद second question में बोला जा रहा है तो देखिए A की जगह A का मान रखे और B की जगह B का मान रखे यहां पर प्लस माहिने का से ध्यान रखना है तो यह क्या होगा 2 माइनस 1 2 माइनस 1 4 माइनस 3 3 माइनस 2 तो यहां दो कोई यहां पर देखिए क्या करना है A को 3 से गुना करना है सबसे पहले तो 3 A का पहले मान निकाल लेते हैं न तो 3 into A A की वैलू रख दिए ठीक है तो 3 multiply हुआ 3 into 2 6 3 into 3 9 3 into 4 12 3 into 2 6 यह वैलू आ गया अब 3 A माइनस C करना है तो 3 A की जगह 3 A का मान रख दिए और C की जगह C का मान रख दिए यहाँ पर जो C का मान था न question में आप लेके बैठे हो तो देखो कि C का मान जो है बूख क्या किये यहाँ हम रख दिए 3 A माइनस C ठीक है तो 6 माइनस माइनस प्लस माइनस माइनस क्या हो गया 6 प्लस 2 12 माइनस 5 9 माइनस 3 और 6 माइनस 4 यह आपका आंसर हो गया ठीक है अब भरते हैं next question की और जो की है आपका matrix का गुना तो कल के class में पिछली class जो ही थी उसमें matrix का गुना का अलग से video आपको बना कर दिखाये गया है अगर आप नहीं देखे हैं ठीक है अगर आपने वो video नहीं देखा है तो मैं बता देता हूँ आपको कहां से देख लेना है यहाँ पे मैं i button पे जाके आप देख लीजी यहाँ पे i button को किलिक कर लीजी और आप देख लीजी ठीक है a से b को गुना करना है तो a equal और b का value हम यहाँ पे रख देए जो की book में दिया हुए है अब जो multiply होता है आपको पता है कि multiply row से column को करते हैं है ना यानि row को column से कैसे करेंगी तो पहले row fill column सोया हुआ row होता है और ख़ड़ा होता है तो column होता है तो पहला row को सबसे पहले पहला row को पहले column से पहला column का काम खत्म हो जाएगा थो फिर पहला रोखो दूसरे column से ठीक है ना और ये भी बताएदें कि जब हम गुना करते हैं फिर से बता देते हैं कि ये किस order का है 2 by 2 order का है 2 row 2 column और ये भी 2 by 2 order का है तो गुना करने पर जो आएगा इसका पहले वाला और इसका last वाला तो 2 by 2 का है ये भी आएगा ठीक है तो 2 पहले किसे गुना होगा 1 से 2 गुना 1 और 4 किसे गुना होगा minus 2 से क्योंकि row गुना हो रहा है आपका column से है ना row गुना हो रहा है column से ठीक है तो पहला row पहला column हो गया फिर पहला row और second column में जाएंगे तो 2 into 3 plus 4 into 5 यहाँ पर लिख दिए next अब पहला row का काम हो गया अब हम लोग जाएंगे दूसरे row पे ठीक है अब हम लोग जाएंगे कहां दूसरे row पे तो दूसरा row का देखिए दूसरा row क्या आपका 3 2 है तो और यहाँ से column से गुना करेंगे तो 3 into 1 plus 2 into minus 2 ठीक है उसके बाद 3 into 3 plus 2 into 5 ठीक है row को column से गुना कर लिए सभी row और सभी column हो गया तो अब इसको बस जोड़ देंगे 2 plus 2 और 4 into minus 2 minus 8 2 minus 8 वसुत रसके 2 into 3 is 6 plus 4 into 5 6 plus 20 फिर क्या हुआ 3 into 1 plus 2 into minus 2 3 minus 4 फिर क्या हुआ 3 into 3 plus 2 into 5 10 तो यह आपका जो आंसर आगया minus 6 26 minus 1 19 तो इस तरीके से हम लोग गुना करते हैं और इस चैप्टर में बहुत सा गुना दिया हुआ है अभी तो शुरुवात है ठीक है सुरी यानि exercise की बात करें तो तो next question पर हम लोग बढ़ते हैं देखें next question बोल रहा है उसमें अभी का गुना करना था और इसमें बी ये का करना है तो ध्यान देंगे कि मेर्टिक्स का अभ्यू का गुना में अभी और बी ये का मान बराबर नहीं होता है ठीक है तो हम बी ये से गुना करेंगे तो बी को पहले रखेंगे और एक को बाद में रखेंगे तो उसी तरीके से इसका रो और इसका कॉलम गुना होगा ठीक है तो पहले वन गुना होगा टू से और फिर थिरी गुना होगा थिरी से यहाँ पर देखिए उसके बाद 1 जो गुना होगा 4 से और 3 गुना होगा 2 से ठीक है पहला रोग हो गया अब दूसरे रोग पे जाएंगे तो minus 2 2 से गुना होगा और 5 3 से गुना होगा फिर देखे फिर होगा आपका minus 2 4 से गुना होगा और 5 2 से गुना होगा तिहां पे लिख दिए अब सब को जोड़ देना है 1 into 2 2, 3 into 3 9, 1 into 4 4, 3 into 2 6, इसी परिकार से सब को जोड़े तो answer कितना आ गया 11, 10, 11, 2 ठीक है I think आप लोग समझ गया होगे तो वीडियो पाउस करके आप चाहे तो अपनी notebook में लिखते चल सकते है आप लोग को बता दे कि अगर आप कहीं भी class अभी नहीं कर रहे है या कहीं भी coaching नहीं किये हैं सोच रहे हैं कि math की शुरुआत अब करें क्योंकि coaching classes तो सभी जगा भी बंद है तो इस दुनान आपके लिए सुरुआत का मौका हो सकते है क्लासेज बिल्कुल सुरु से करवाई जा रही है ठीक है अब कहीं भी आप coaching भी करो तो सुरुसे classes तो होगी नहीं तो इसके लिए आपको ये फैदा तो उठाना ही चाहिए चलिए आगे next question देखते है अब next जो क्या है वो सम है तो सम उसी तरीके से करेंगे a से a को जोरेंगे b से b को जोरेंगे minus b plus b और a plus a जैसे इसमें किये a plus a 2a हो गया b plus b 2b हो गया minus b plus b 0 और a plus a 2a ते कितनी असानी सो गया अब next question देखते हैं second number तो second number देखे वही चीज है आपका सम करना है तो a square plus b square 2a b सो होगा फिर ये इससे सम हो जाएगा ठीक है तो अब देखो सब को जोर तो लिए हैं इस तरीके से उसके बाद देखो a square plus b square plus 2a बी क्या होता है a plus b का all square b square plus c square plus 2bc b plus c का all square a square plus c square minus 2ac a minus c all square a square plus b square minus to a b a minus b whole square यह आपका right answer हो गया यहाँ देखिए next question जो है उसमें भी आपको sum करने के लिए बोल रहा है तो sum करने के लिए वही करना है ना 1, 12 से 4, 7 से minus 6, 6 से ठीक है यहाँ यह आ गया उसके बाद क्या करेंगे 8 को 8 से जोरेंगे 5 को 0 से 5 से, फिर 2 को 3 से जोरेंगे 8 पलस 2 और 5 पलस 4 अब यह जोरने पर आ गया 11 11, 0 और यह कितना हो गया 8 पलस 8, 16 5 पलस 0, 5 16 पलस 5, 21 और नीचे 2 पलस 3, 5, 8 पलस 2, 10 5 पलस 4, 9 ठीक है नेक्ट देखते हैं question number 4 इसमें ही बोला था आपको जोरिए तो cos square x, sin square x से जूटेगा sin square x cos square x से sin square x cos square से और cos square sin square से यहाँ देखिए sin square theta पलस cos square theta सभी का मान क्या होता है 1 होता है तो 1 यहाँ पर रख दिए तो यह आपका answer हो गया 1, 1, 1, 1 ठीक है आप देखिए 3 number जो question है 3 का first number जो question बोल रहा है वो बोल रहा है multiply करने के लिए यानि जो given question है बोल रहा है कि आप भी हो का गुना करें तो उसी तरह से होगा row जो होगा वो किसे गुना होगा column से ठीक है तो गुना करते है पहले a, a से गुना होगा फिर b, b से गुना होगा ठीक है sorry यहाँ पे गुना है उसके बाद क्या करेंगे फिर a, minus b से और b, a से a, minus b, plus b, into a अब बढ़ते हैं दुसरे row की तो minus b, a से गुना होगा और a, b से गुना होगा ठीक है उसके बाद minus b, minus b से और a किस से गुना होगा a से clear अब देखिए a into a, a square b into b b square ठीक है यहाँ a minus b a into minus b क्या होगा minus a b और b into a क्या होगा b ये तो minus plus cancel हो जाएगा 0 आजाएगा यहाँ भी minus plus cancel हो गया 0 आगया अब देखो minus into minus plus होता है b square और a square ठीक है तो यह आपका answer हो गया थरीके first का तो आज की class में इतना ही आगे आप लोग बनाईएगा कल की जो class होगी वो लंबी class होगी ठीक है तो आज पहली class थी बस आपनों को सभी को जनकारी दे दीजेगा कि सुबर 7 से 12 की जो NCRT math का जो solution है वो आपका daily classes होने जा रही है सुबर 7 बजे time याद रखेंगे सुबर 7 बजे ठीक है उसके बाद जो English classes है English classes भी सुरू करने की सोच रहे है continue timing से classes तो चली रही है है ना playlist में जाईए एक classes मिल जाएगी लेकिन हम लोग क्या सोच रहे है कि जिस तरह से math के classes को 7 बजे से रखे है उसी तरह से timing 8 बजे के आसपास English classes शुरू करने का वो भी Delhi regular basis पे ठीक है 12th की classes शुरू करेंगे तो मेटे है कल की class में और जो आपकी news जो purple की update आती रहती है इस channel पे वो आपका आता है रहेगा ठीक है उसके लिए टेंसर नहीं लेना तो ठीक है मेटे है कल की class में थैक्स वर वाचिए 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 वाचिए